दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आएं 5 best compressor जो completely free है और इस compressor को आप free में ले सकते हैं और premium quality के audio इससे आप ले सकते हैं इसको किसी भी voice के उपर आप लगाएंगे तो आपको एक अच्छा quality का जो sound है वो सुननी को मिलेगा साथ में इसको आप instrument track पे भी use कर सकते हैं music track पे भी आप इसको लगा सकते हैं तो आएए आज हम आपको 5 best compressor के बारे में बताते हैं कौन-कौन से best compressor हैं जिसको आप free में ले सकते हैं और इन सब के list हम आपको यहाँ पर एक एक करके दिखाने वाले हैं तो चलिए आज के वीडियो को शुरू कर लेते हैं तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं first VST plugins का जो है audio damage company के तरफ से Rough Rider 3 Rough Rider 3 complete free VST plugins है और यह premium quality का VST plugins है इसके अंदर कई सारे option मिल जाते हैं जो normal VST plugins से थोड़ा सा different है अगर आप normal user है या advanced user है तो भी आप इसको use कर सकते हैं हलाकि आपको इसको थोड़ा सा सीखना पड़ेगा उसके बाद ही आप अच्छे तरीके से इसको use कर सकते हैं और normal compressor से यह काफी ज्यादा और advanced compressor है तो इसको अगर आप किसी song में use करना चाहते हैं तो कर सकते हैं क्योंकि इससे आपके audio quality बहुत ज्यादा improve होने वाली है आई आपको इसके feature के बारे में बताता हूं इसके अंदर कई सारे option हैं जैसे सबसे पहला option मिलता है input level का जो input आप किसी mic से दे रहे हैं वो यहाँ से control होगा input level से उसके बाद यहाँ पर option मिलता है side chaining का तो आप इसमें side chaining भी कर सकते हैं और यहाँ पर तीन सबसे जादो जो important चीज है जो हमारे हर compressor में होता है वो होता है ratio और threshold और शाथ में make up gain तो यहाँ पर पहला option मिलता है ratio का बगल में बीच में जो option है वो है sensitivity का और last option जो है यहाँ पर make up का तो यह 3 option main important है जहां से आप अपने किसी भी गाने का जो vocal है उसको improve कर सकते हैं उसको adjust कर सकते हैं तो यह completely free BST plugins है अगर आप इसको try करना चाहते हैं तो इसका भी link आपको नीचे description में मिल जाएगा जहां पर जाके आप इसको जरू try किजेगा तो चलिए दोस्तों next BST plugins के उपर बात कर लेते हैं जो है Thrill Seeker LA 3LC का रहेले काफी popular BST plugins से लोग बहुत ज़्यादा इसको use करते हैं इसके अंदर multiple option देखने को मिली जाता है साथ में आपको कई सारे preset free में इसके अंदर मिल जाते हैं इसके advanced feature की बात करें तो यहां पर आपको mix level, sc filter, sc root, input जो threshold का का काम करता है साथ में attack and release time देखने को मिलता है बीच में आपको एक view meter मिल जाता है जहां पर आप देख सकते हैं अपने voice का meter साथ में आपको sc low cut, range और साथ में output का option देखने को मिल जाता है तो अगर आपने अभी तक इसको try नहीं किया है दोस्तों तो इसको जरूर ट्राइ कीजेगा इसका भी link नीचे description में दिया गया है तो चलिए दोस्तों next VST plugins के उपर बात कर लेते हैं जो आता है Combear के तरप से completely free VST plugins बहुत ही simple सा दिखने वाला ये VST plugins बहुत बड़े-बड़े काम कर देगा तो अगर आपने इसको try नहीं किया है तो जरूर कीजेगा क्योंकि इसके अंदर आपको बहुत सारे option मिल जाते हैं बहुत simple option मिलते हैं तो simple तरगे से आप अपने voice को compressed कर सकते हैं इसके अंदर multiple आपको preset देखने को मिल जाता है तो बहुत सारे preset अलड़े हैं इसके अंदर तो आपको अलग से preset लेने की ज़रूरत नहीं है ना फिर बनानी पड़ेगी आप simply preset के मदद से भी इसको compressed कर सकते हैं इसके अंदर simple option है उपर में आपको bypass का option मिलता है जहां से आप चाहें तो इस plugins को bypass कर सकते हैं उसके बाद compressor का option मिलता है नीचे आपको mix का option मिलता है जो compressor को compressed करने के लिए काम आएगा नीचे आपको input gain का option मिलता है चाहे तो आप gain को घटा या बढ़ा सकते हैं compress करते समय और स आप गयन का option मिलता है जहां से आप इसको control कर सकते हैं और इसके बगल में दुस्तों एक option मिलता है जहां पे आपको meter दिखाई देगा तो जो भी आप यहां पे input डालेंगे या जो भी compressed कर रहे होंगे वाइस उसका meter यहां पे आपको देखने को मिल जाएगा तो काफी अच्छा compressor है अगर आपने इसको try नहीं किया तो इस वीडियो के बाद कर लिजेगा तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं next वीडियो के दरब तो यह है X4 का OTT Complete Free VST Plugins इसके अंदर कई सारे option आपको दिखने को मिलते हैं इसके अंदर कई सारे preset भी आपको मिल जाएंगे तो बहुत ईजीले आप preset के मादिम से भी इसको यूज कर सकते हैं अगर आप नई user है तो भी आप इसको बहुत ईजीले यूज कर सकते हैं वैसे इसके बहुत सारे tutorial भी YouTube के अंदर मिल जाएंगे आपको तो अगर आप इसको try करना चाते हैं तो कर लिजेगा इसका भी नीचे link description में दिया गया है और ये completely free है इसके अंदर अलग अलग तरीके से आप voice को compress कर सकते हैं जैसे HTML का option है high medium low का option है तो आप उसको अलग अलग तरीके से compress कर सकते हैं adjust कर सकते हैं compress कर सकते हैं उसके बाद depth का option मिलता है time gain out और नीचे कुछ option मिलते हैं तो आपके जरुत के साबसे ये बहुत ही अच्छा अप्लेगिस है और आपको ये जरूर ट्राइ करने चाहिए तो ये है हमारा next VST plugin जो है depth charge और ये है version 1 काफी अच्छा popular VST plugin से बहुत सारे लोग इसको अभी भी यूज़ कर रहे हैं तो अगर आपने इसको अभी तक try नहीं किया तो जरूर कीजेगा दोस्तों काफी अच्छा compressor है ये इसके अंदर multiple option आपको देखने को मिल जाते हैं जैसे आप उपर में देखी सकते हैं active का, listen का, saturation का नीचे के तरफ कई सारे low, high, ahead, attack, release, cutoff का, ratio का, threshold का जैसे normal compressor में होता है उसी तरीके से है बहुत सारे advanced भी option आपको देखने को मिल जाएगे साथ में यहाँ पर एक view meter भी आपको मिलता है तो बहुत easily आप यहाँ पर जो भी चीज़े काम कर रहे होंगे वो यहाँ पर view meter पर आपको show up होगा और साथ में बहुत सारे free preset भी इसके अंदर देखने को मिल जाते है तो अगर आपने इसको try नहीं किया है तो कर लिजेगा वैसे इसके बहुत सारे tutorial भी available है YouTube पे तो आप वहाँ पर भी इसको जाके देख सकते है तो चली दोस्तों यह थे कुछ बहतरीन compressor जो मैंने आपको इस video बताया और I hope कि आपको यह video पसंद जरूर आयो होगी अगर आपने अभी तक इस channel को like नहीं किया है subscribe नहीं किया है तो इस channel को कर दीजेगा और साथ में हम चाहते हैं दोस्तों कि कम से कम आप 200 likes इस video को देए I hope कि आप लोग इस video को देख रहे हैंगे और इस video को like जरूर करेंगे